Hello guys, welcome back on my YouTube channel. और आज अपन बात करेंगे खासतौर से देखो जो दिल्ली की अपने सीरीज स्टार्ट कर रखी है CSIR-NET LIFE SCIENCES दिसंबर 2023। ठीक है, लाइफ साइंस के अकॉर्डिंग डेली जो भी लास्ट ईयर में क्वेश्चंस पूछे गए हैं उनको अपन सॉल्व कर रहे हैं, क्योंकि काफ़ी ऐसे न्यूमेरिकल्स या काफ़ी ऐसे क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, होते काफ़ी ईजी हैं, लेकिन फिर भी जो नए स्टूडेंट हैं या फ्रेशर स्टूडेंट्स हैं उनमें थोड़ा सा कन्फ्यूजन रहता है इन क्वेश्चंस को लेकर, या फिर इन डाटाज को देखकर वो क्या करते हैं, क्वेश्चन को छोड़ देते हैं। ठीक है, तो उस चीज़ को सोल्व करने के लिए डेली अपन एक या दो क्वेश्चन ऐसे डिस्कस करते हैं। तो यहाँ पर आज अपन क्वेश्चन लेके आए हैं खास तौर से मोलिकुलर बेसिस के आधार पर। ठीक है, कि किसी भी आ, कोई प्रोटीन दिया हुआ है या फिर डीएनए दिया हुआ है या फिर एमआरएनए दिया हुआ है, उनमें किसी एक चीज़ का मोलिकुलर वेट दिया हुआ है और दूसरे का मोलिकुलर वेट पूछा गया है, या फिर ये हो सकता है किसी डीएनए का मोलिकुलर वेट दिया हो और प्रोटीन की साइज पूछी हो, प्रोटीन का मोलिकुलर वेट पूछा हो, नंबर ऑफ एमिनो एसिड्स पूछा हो, कितनी प्रोटीन्स बनती है वो चीज़ें पूछी जाती है। तो उसी के रिगार्डिंग अपन दो क्वेश्चन लेके आए हैं सिंपल से। तो अभी अपन देखते हैं। सबसे पहले देखो, एक क्वेश्चन दिया गया है molecular weight of E coli DNA. किसी ई कोलाई का जो डीएनए है उसका मोलिकुलर वेट जो है one point three point one into ten to power nine dalton है। ठीक है, कितना है? Three point one into ten to power nine dalton. और इससे, इस डीएनए से जो प्रोटीन बने उस प्रोटीन की साइज कितनी होनी चाहिए। ठीक है, इस प्रोटीन से बनने वाली जो प्रोटीन होती है उसमें एक प्रोटीन 400 एमिनो एसिड का होना चाहिए। क्या पूछ रहा अगला कि इस डीएनए से अगर एक प्रोटीन का मोलिकुलर वेट या फिर एक प्रोटीन में 400 एमिनो एसिड हो तो 400 एमिनो एसिड वाली कितनी प्रोटीन बन सकती है। इस डीएनए से 400 एमिनो एसिड वाली कितनी प्रोटीन्स पॉसिबल है कि वो बन सके, तो कैसे निकालेंगे। देखो सबसे पहले अपन देखते हैं number of molecular weight. DNA का मोलिकुलर वेट दिया गया है कितना, three point one into ten to power nine ये दिया गया है। ठीक है, अब आपको याद क्या रखना है, किसी एक न्यूक्लियोटाइड, न्यूक्लियोटाइड पेयर या न्यूक्लियोटाइड बेस पेयर का मोलिकुलर वेट कितना होता है? छह सौ छियासठ डाल्टन। एक न्यूक्लियोटाइड का या एक न्यूक्लियोटाइड बेस पेयर का मोलिकुलर वेट कितना होता है? छह सौ छियासठ होता है। अगर ये जो मोलिकुलर वेट है डीएनए का दिया गया है, आपको ये पता है पहले से कि किसी भी नाइट्रोजन बेसिस का जो मोलिकुलर वेट होता है वो 660 होता है। अब अगर अपन नंबर ऑफ न्यूक्लियोटाइड निकाल ले इस डीएनए का, ये तो क्या है, वेट है, इस, इस वेट के अंदर कितने नंबर ऑफ न्यूक्लियोटाइड प्रेजेंट है, ठीक है, तो यहां पर number of nucleotide in DNA, DNA में कितने number of nitrogen bases present है, तो आप क्या निकालोगे, 3.1 point into ten to power nine upon एक न्यूक्लियोटाइड का जो मोलिकुलर वेट है उसे डिवाइड कर दो, तो ये कितना है, 666। ये इसका जब आप इसको डिवाइड करोगे तो यहाँ पर ऐसे लिख सकते हो zero point into ten to power three, ये लिख सकते हो। यहाँ से आप इसको काटोगे तो कितना बचेगा, 6। तो यहाँ पर three point one into ten to power six divided by zero point six six ये निकलता है। जब आप इसको इससे डिवाइड करोगे तो four point seven into ten to power six निकल कर आता है। ये क्या निकला है, number of, number of nitrogen base. इस डीएनए में कितने नाइट्रोजन बेस हैं, 4.7 point seven into ten to power six, ठीक है। ये न्यूक्लियोटाइड की संख्या कितनी आ गई, 4.7 point seven into ten to power six. अब अपन ये कहें कोडोन, प्रोटीन किससे बनेगी, निकालना क्या है अपने को, नंबर ऑफ प्रोटीन निकालनी है, जिसमें एक प्रोटीन का मोलिकुलर वेट के, नंबर ऑफ एमिनो एसिड्स कितने होने चाहिए, 400। अब अपन पहले कोडोन निकालते हैं, क्यों, किसी भी एक एमिनो एसिड को कोड कौन करता है, एक एमिनो एसिड को, एमिनो एसिड बराबर वन कोडोन लिख सकते हो। वन कोडोन का मतलब क्या होता है, तीन न्यूक्लियोटाइड लिख सकते हो या तीन नाइट्रोजन बेस लिख सकते हो, नाइट्रोजन बेस लिख सकते हो। अगर अब अपने को कोडोन निकालने हो, ये डीएनए के नाइट्रोजन बेस है, इसमें कोडोन निकालने हो, कितने कोडोन बनेंगे, तो यहाँ पर number of codon. Number of codon कैसे निकालोगे? तीन से डिवाइड कर दो, four point seven into ten to power six into three, इससे इसको क्या कर दो, डिवाइड कर दो। यहां से आप इसको डिवाइड करोगे तो वन पॉइंट सिक्स आ जाएगा, ठीक है ना। यहाँ में चार से आप डिवाइड करोगे तो एक, और फिर यहाँ पे आ जाएगा पंद्रह का सिक्स आ जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर आ जाएगा, यहाँ पर वैसे तो देखो इस, इसका आता है पाँच पॉइंट छः, लेकिन आप इसको सिक्सटीन लिख दोगे, कितना लिख दोगे, one point six into ten to power six. ये क्या आ गए, number of codon, number of codon, या इसको आप ये भी कह सकते हो नंबर ऑफ एमिनो एसिड भी कह सकते हो। क्यों? एक एमिनो एसिड एक कोडोन के द्वारा कोड किया जाता है, तो यहाँ पर नंबर ऑफ एमिनो एसिड आ गई या नंबर ऑफ कोडोन आ गई। लेकिन पूछने वाले ने क्या पूछा है, एक प्रोटीन जिसमें कितने एमिनो एसिड होने चाहिए, चार सौ, चार सौ एमिनो एसिड वाली कितनी प्रोटीन बनेगी, चार सौ एमिनो एसिड वाली कितनी प्रोटीन बनेगी। तो यहां पर अब इसको क्या करो, number of protein, number of protein, कितनी प्रोटीन बनने की पॉसिबिलिटी रहेगी। तो यहां पर एमिनो एसिड तो आएंगे one point six into ten to power six. एक प्रोटीन में कितने एमिनो एसिड होने चाहिए, चार सौ होने चाहिए। तो यहां पर जब आप इसको चार सौ से कट करते हो, ठीक है, तो आप ऐसे भी कर सकते हो इसको sixteen into ten to power five upon four hundred. यहां से आप इसको दो से काटते हो, तीन बचते हैं और ये फोर आ गया। यहां से आप इसको काटोगे तो क्या आ जाएगा, फोर थाउजेंड प्रोटीन्स। इस डीएनए से, इस मॉलिक्यूलर वेट के डीएनए से चार सौ एमिनो एसिड वाली प्रोटीन की संख्या कितनी है, चार हज़ार, चार हज़ार प्रोटीन्स बनती है। तो यहां पर ऑप्शन में देखो, पहला चार हज़ार, आठ हज़ार, छः हज़ार और दो हज़ार। राइट ऑप्शन कौन सा होगा, ए ऑप्शन इसका राइट ऑप्शन होगा। इस प्रकार से आप किसी भी प्रोटीन का या डीएनए का अगर मॉलिक्यूलर वेट दिया जाए और पूछा जाए प्रोटीन की मॉलिक्यूलर वेट या प्रोटीन की संख्या, तो आप इस मेथड से कैलकुलेट कर सकते हो। दूसरा क्वेश्चन अपन देखें, मॉलिक्यूलर वेट ऑफ प्रोडक्ट। किसी प्रोटीन का मतलब कोई भी प्रोटीन है वो प्रोडक्ट बनने वाला है, molecular weight of product, product का मॉलिक्यूलर वेट पूछा है आफ्टर ट्रांसलेशन। तो किसी भी एमआरएनए का जब ट्रांसलेशन होता है तो प्रोडक्ट क्या बनता है? <coughs> प्रोडक्ट हमेशा क्या बनता है? प्रोटीन बनती है, ठीक है ना। जो एमआरएनए होता है, एमआरएनए, इस एमआरएनए पर क्या होता है? राइबोसोम आके बाइंड होते हैं और राइबोसोम आके बाइंड होने से क्या बनते हैं? प्रोटीन्स बनते हैं। इसका मतलब ट्रांसलेशन ये पूछा है molecular weight of product after translation of mRNA. ऐसा एमआरएनए जिसमें नंबर ऑफ न्यूक्लियोटाइड कितने हैं, बेस कितने बेस हैं, तो यहाँ पर 390। एक एमआरएनए है, कितने नाइट्रोजन बेस है इसमें? 390 नाइट्रोजन बेस है। पूछा क्या है? मॉलिक्यूलर वेट ऑफ प्रोटीन, कि इससे बनने वाली जो प्रोटीन है उसका मॉलिक्यूलर वेट कितना होगा, ठीक है। तो यहाँ पर अपन देखते हैं नाइट्रोजन बेस इतने हैं। तो मैंने आपको पहले बताया प्रोटीन का प्रोडक्ट निकालने के लिए पहले इससे ये देखना होगा कि इस एमआरएनए से एमिनो एसिड कितने बनेंगे। तो यहाँ पर कोडोन निकालो, इसके कोडोन 3 नाइट्रोजन बेस बराबर 1 कोडोन, एक कोडोन बराबर क्या होता है? 3 नाइट्रोजन बेस होता है, जो मैंने पहले भी बता चुका हूं आपको। अगर अब आपको नंबर ऑफ कोडोन निकालने हैं, नंबर ऑफ कोडोन, ठीक है, तो नंबर ऑफ कोडोन 390 अपॉन 3, तो यहाँ पर 130 कोडोन आ जाएंगे। 130 क्या जाएंगे? कोडोन। 130 कोडोन भी कह सकते हैं या एमिनो एसिड भी कह सकते हो, क्योंकि एक कोडोन बराबर एक एमिनो एसिड। तो यहाँ पर कितने एमिनो एसिड बन रहे हैं इस एमआरएनए से? 130 एमिनो एसिड बन रहे हैं। पूछा क्या गया है? मॉलिक्यूलर वेट। तो एक एमिनो एसिड का एक एमिनो एसिड का मोलिकुलर वेट कितना होता है? 110 डाल्टन। एक एमिनो एसिड का मोलिकुलर वेट कितना होता है? 110 होता है। तो इसको 10 से मल्टीप्लाई कर दो, number of molecular weight of protein, बनने वाली जो प्रोटीन है उसका मोलिकुलर वेट कितना होगा? तो आपके पास में एमिनो एसिड कितने हैं, 130 इंटू 110 इसका मोलिकुलर वेट है, एक एमिनो एसिड का मल्टीप्लाई कर दो सबको। तो यहाँ पर जो है मोलिकुलर वेट आप इसको करोगे तो ऑप्शन में आएगा लगभग 14,300 डाल्टन, 14,300 डाल्टन आएगा। तो यहाँ पर पूछा किसमें है, किलो डाल्टन में पूछा गया है ये, तो आप ऐसे कह सकते हो इसको 14 किलो डाल्टन। तो इसका जो मोलिकुलर वेट निकलेगा इस प्रोटीन कितना निकलेगा, 14 किलो डाल्टन निकलेगा। तो यहाँ पर इसका राइट आंसर जो आ जाएगा डी ऑप्शन आ जाएगा, ये इसका राइट आंसर होगा। तो इस प्रकार से किसी भी प्रोटीन और किसी भी न्यूक्लियोटाइड के अकॉर्डिंग या, आ, नाइट्रोजन बेसिस के अकॉर्डिंग, डीएनए आरएनए के अकॉर्डिंग अगर आपसे कोई न्यूमेरिकल कोई क्वेश्चन पूछा जाता है तो उसका आंसर कुछ इस प्रकार से आप कैलकुलेट कर सकते हो। तो आपको ये वीडियो कैसा लगा आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर कमेंट करें, ताकि अगला, अगला जो वीडियो है कौन से टॉपिक के ऊपर लेके आए वो भी आप कमेंट कर सकते हो। तो आज के लिए अपना वीडियो ही कंप्लीट होता है। Thank you friends.